नमस्कार बच्चों चलिए देखते हैं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं बच्चों आपको पता हैं शब्द किसे कहते हैं जी हां वर्नों के समू को शब्द कहा जाता है शब्द दो प्रकार के होते हैं विकारी शब्द और अविकारी शब्द ये अविकारी शब्द क्या होते हैं जिन शब्दों में लिंग, वचन, प्रत्य, आधी के अनुसार परिवर्तन नहीं होता ऐसे शब्द अविकारी कहलाते हैं विकारी शब्द किसे कहते हैं जिन शब्दों में लिंग, वचन, प्रत्य, आधी के अनुसार परिवर्तन होता है ऐसे शब पिकारी कहलाते हैं और पता हैं ये कौन-कौन से हैं? जी हाँ, संग्या, सर्वना, विशेशन, क्रिया तो बच्चों, आज हम संग्या की परिभाशा जानेंगे संग्या के भेद जानेंगे तो चलिए, संग्या की परिभाशा और उसके भेद को जानने के लिए हम ये वीडियो देखते हैं संग्या को जानने से पहले, एक बार आप इस चित्र को ध्यान से देखिए तो इस चित्र में इन सब के क्या-क्या नाम हैं एक बार हम लोग देख लेते हैं मोहन, लक्ष्मी, हारिका, राहुल और इनका प्यारा सा कुत्ता जिसका नाम है टॉमी यहाँ पर एक घर है कितली दिखाई दे रही है सूरज है पेड है और इस चित्र में एक गाड़ी है जिसे हम कार कहते है और देखिए यहाँ पर यह जो टॉमी कुत्ता है यह राहुल को देख कर बहुत खुश हो रहा है तो आपने इस चित्र में क्या-क्या देखा आपने देखा मोहन, लक्ष्मी, राहुल, हारिका, टॉमी, तितली पेड, कार, घर और खुशी इन सब नामों के बारे में आपने जाना तो बच्चो आपको पता है इन नामों को हम क्या कहते है नहीं पता तो कोई बात नहीं मैं आपको पता देती हूँ इन नामों को हम संघ्या कहते हैं संघ्या यानि किसी वेक्ति, वस्तु, स्थान, प्रानी या भाव के नाम को संघ्या कहते हैं तो ये थी संघ्या की परिभाशा तो चलिए हम संघ्या के कुछ उधारनों को देखते हैं कुछ वेक्तियों के नाम उधारन के लिए महात्मा गांदी लक्ष्मी भाई, अब्दुलकालाम पीटी उशा, इत्यादी साथ ही कुछ वस्तुओं के नाम कम्प्यूटर, कुर्सी, घड़ी, खिड़की अब चलिए कुछ जीव जन्तुओं के नामों को जानते हैं हाती, मैंडग, कबूतर, मचली इसी तरह कुछ स्थानों के उधारन भी देखते हैं जैसे चार मिनार, पाठशाला, मैदान, रेलवेज स्टेशन आईए अब हम कुछ भावों के नामों को भी जानें बुड़ापा, खुशी, हरियाली, उदास, इत्यादी इन नामों को हम एक बार संग्या के भेदों के अधार पर जानें तो संग्या के मुक्य तहा तीन भेद होते हैं वेक्ति वाचक संग्या, जाति वाचक संग्या और भाव वाचक संग्या